Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और GTU Daily Tech के इस नए एक्साइटिंग एपिसोड में मैं आपका स्वागत करता हूं। यहां पे हम बताते हैं आपको ताज़ा टेक की खबरें और जवाब देते हैं आप लोगों की टेक queries का। और इससे पहले कि आगे बढ़ूं, बात कर लेते हैं Tech Poll के बारे में। तो Tech Poll के अंदर हमने पूछा था कि भाई आईफोन 12 आने वाला है और कौन-कौन लेने वाला है आईफोन 12। तो यहाँ पे 15% लोग एक्चुअली आईफोन 12 लेने वाले हैं। अब मैं तो आईफोन 12 शायद लूँ शायद ना लूँ, अभी फ़िलहाल मैंने पक्का नहीं सोचा है क्योंकि मैंने आईफोन 11 प्रो लिया था और नॉर्मली मैं एक आईफोन की जनरेशन को स्किप करता हूँ तभी कुछ मेजर अपग्रेड देखने को मिलता है। जब भी आप आईफोन वगैरह लें तो उस केस में मेरे हिसाब से यही सही रहता है कि आप अगर 11 लें तो 12 ना लें और फिर 13 लें, और अगर आपने 7 लिया हुआ है तो 8 को स्किप करके फिर 9 या 10 जो भी आता है वो लें, क्योंकि आपको एक जनरेशन के बाद मेजर अपग्रेड मिलता है, कुछ नया मिलता है, जो कि मुझे 11 प्रो में मिला था। तो चलिए बात करते हैं आज की tech news के बारे में। सबसे पहली खबर आ रही है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग का एक नया फोन लॉन्च होने वाला है, इसका नाम है Samsung M51। इसमें आपको सबसे बड़ी बैटरी सात हज़ार एम एच की बैटरी मिलने वाली है। इसमें 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलने वाला है, 6.7 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी इसमें मिलेगा और ये बेसिकली सैमसंग का जो M40 आया था उसका सक्सेसर होगा, लेकिन प्राइस में मुझे लगता है इस बार थोड़ा ऊपर जाएगा। I hope कि इसकी प्राइस जो है तकरीबन 20,000 या उससे ऊपर जा सकती है। और इसमें पंच होल कैमरा डिज़ाइन होगा और इसमें प्रोसेसर कौन सा होगा, इसमें होगा एक्सोनस नहीं, स्नैपड्रैगन का 730G, जो कि एक अच्छी बात है। लेकिन ये मत सोचना कि 730G वाले जो फ़ोन्स होते हैं उस तरह की प्राइस रखेगा सैमसंग। सैमसंग थोड़ा ज़्यादा पैसा लेता है और अगेन क्या कर सकते हैं उसमें, कई बार एक्सोनस दे देता है। फिलहाल इस फ़ोन के अंदर आपको कम से कम स्नैपड्रैगन मिल जाएगा, जो कि एक अच्छी बात होगी। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में और वो है Realme 7 and 7 Pro के बारे में। ये आ रहे हैं 3 सितंबर को। मुकुल शर्मा की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन आई है। स्टफ लिफ्टिंग ने बोला है कि भाई 3 सितंबर को ये फ़ोन लॉन्च हो जाएंगे। अब देखते हैं कि कब होते हैं नहीं होते हैं। इन दोनों ही फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस तो सामने आ ही रही हैं धीरे धीरे, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे माधव सेठ ने भी डाल दिया है अपने ट्विटर आईडी पे और वहाँ पे उन्होंने बोल दिया है कि भाई ये फ़ोन बहुत जल्द वो आने वाले हैं। इसी वजह से वो इन फ़ोन्स पे काम कर रहे थे बहुत दिन से और ट्विटर पे इतने एक्टिव नहीं थे, तो अब वो एक्टिव हो जाएंगे और रोज़ कुछ ना कुछ नया नया लीक करते रहेंगे। आई I think यही होगा, ऐसा ही करते हैं ये हर बार। चलिए बात करते हैं अगली खबर के बारे में और अगली खबर है सैमसंग के बजट फोल्डेबल फ़ोन के बारे में। जी हाँ, सैमसंग एक फोल्डेबल फ़ोन के ऊपर काम कर रहा है जो कि बजट फोल्डेबल फ़ोन होगा। अब बजट होगा तो कम से कम आप समझ लो कि 70-80 हज़ार रुपये तो देने ही पड़ेंगे आपको, वो इनका बजट फोल्डेबल होगा, क्योंकि नॉर्मली तो इनके फोल्डेबल फ़ोन लाख रुपए से ऊपर, 1.5 लाख 2 लाख रुपए के आते हैं।
तो देखते हैं फ्यूचर में फोल्डेबल फ़ोन कितने अफोर्डेबल होते हैं। सैमसंग ऑलरेडी उस पर काम कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। I think foldable phone is the next big thing. Samsung is actually trying to prove themselves कि भाई हम देखो कितनी बड़ी कंपनी है, हम फोल्डेबल फ़ोन बना सकते हैं। अभी और किसी भी कंपनी के बस की नहीं है कि फोल्डेबल फ़ोन बना के मार्केट में लॉन्च कर दे as a retail phone. Prototype तो सब लोग दिखाते हैं, शाओमी ने भी दिखाया और लोगों ने भी दिखाया, लेकिन प्रॉपर फ़ोन नहीं आ पाया। अब बात करते हैं यहाँ पे नोकिया के बारे में। नोकिया की जो खबर आ रही है वो ये है कि नोकिया ने एक स्ट्रीमिंग स्टिक, एक फायर स्टिक जैसा डिवाइस जो है लॉन्च कर दिया। तो नोकिया का फायर स्टिक समझ लो, वो एक्चुअली फ्लिपकार्ट ने लॉन्च किया है नोकिया की ब्रांडिंग के अंदर। और फ्लिपकार्ट बेसिकली ये कहना चाहता है कि भाई हमारे पास भी फायर स्टिक है, फायर स्टिक के नाम से नहीं तो कुछ और सही। अमेजन की फायर स्टिक बहुत पॉपुलर है और शाओमी की भी काफ़ी पॉपुलर आई है, लेकिन दोनों ही जो है फ्लिपकार्ट पे नहीं बिकती हैं। तो ऐसे में फ्लिपकार्ट को अपनी तरफ से कुछ चाहिए था, तो उन्होंने सोचा कि भाई नोकिया की ब्रांडिंग में हमने टीवी भी लॉन्च किया था, अब फायर स्टिक भी लॉन्च कर देते हैं, मतलब उनकी अपनी फायर स्टिक जिसको वो मीडिया स्ट्रीमर बोल रहे हैं। क्या आप लोगे उसको? साढ़े तीन हज़ार रुपये की है। मैं तो आपको फायर स्टिक अमेजन की ही रिकमेंड करूँगा या फिर शाओमी का मी बॉक्स रिकमेंड करूँगा, इसके लिए तो नहीं मैं रिकमेंड करूँगा फ़िलहाल। बाकी देखते हैं, अगर आएगी यूनिट तो उसका रिव्यू करेंगे। अगली खबर यहाँ पे मोटोरोला के बारे में। मोटोरोला इंडिया ने अपने ट्विटर आईडी पे एक वीडियो डाला है जिसके अंदर उन्होंने दिखाया है, एक नए फ़ोन की झलक दी है। और ये नए फ़ोन के बारे में सब लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि ये जी सीरीज़ के नए फ़ोन हो सकते हैं। इसमें दो फ़ोन में से एक फ़ोन यहाँ पे होने वाला है और वो मोटो ई सेवन प्लस हो सकता है, जिसमें आपको बड़ी बैटरी मिलेगी, स्नैपड्रैगन 460 मिल जाएगा। और इस फ़ोन के अंदर अगेन ओवरऑल देखा जाए तो फिंगरप्रिंट सेंसर बैक साइड में होगा, जो कि टीजर में भी दिख रहा है। तो मुझे लगता है कि मोटोरोला 24 अगस्त को एक नया फ़ोन लॉन्च कर रहा है जो कि ई सेवन प्लस और जी नाइन प्लस दोनों हो सकते हैं। तो यानी कि पावर भी मिलेगी और आपको परफॉर्मेंस भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा अगर ये दोनों आ जाते हैं। अगर आपको ई सेवन प्लस मिलता है तो पावर तो आपको मिलने से रही, लेकिन हाँ आपको बड़ा डिस्प्ले मिल जाएगा और थोड़ा सस्ता फ़ोन मिल जाएगा जो कि आप अगेन आसानी से ले पाएंगे मोटोरोला की तरफ से। और स्टॉक एंड्रॉइड वाला फ़ोन होगा तो एक अच्छी बात रहेगी। अगली खबर है यहाँ पे टेक्नो की तरफ से। Tecno Spark 6 Air का तीन जी बी वेरिएंट लॉन्च हो गया है। इस फ़ोन को आप तभी लें जब आपको एक बड़ा डिस्प्ले चाहिए, क्योंकि ये जो फ़ोन है इसका प्रोसेसर जो है मीडियाटेक का हीलियो ई ट्वेंटी टू है। ए ट्वेंटी टू प्रोसेसर जो है इतना ज़्यादा पावरफुल वाला नहीं होता है, लेकिन इनके फ़ोन्स के अंदर आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है और सात इंच का डिस्प्ले है। तो अगर आपको बड़ा डिस्प्ले चाहिए मूवीज़ वगैरह देखने के लिए, गेम वगैरह, गेम के लिए तो नहीं ये फ़ोन सही रहेंगे, लेकिन हाँ मूवीज़ वगैरह देखने के लिए अगर चाहिए तो आप इस फ़ोन के लिए जा सकते हैं। और फ़ोन की प्राइस भी काफ़ी कम है, सिर्फ साढ़े आठ हज़ार रुपये में इसका तीन जी बी रैम वेरिएंट मिल जाता है और सात हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है इसका दो जी बी रैम वेरिएंट। मैं तीन जी बी वाले वर्जन के लिए जाने को कहूँगा, फ्यूचर के हिसाब से सोचो, अगर आपको मल्टीमीडिया के लिए भी फ़ोन चाहिए, मूवीज़ वगैरह देखने के लिए चाहिए तो तीन जी बी रैम तो होनी चाहिए और बत्तीस जी बी की स्टोरेज मिल जाएगी। अगली खबर है गूगल की तरफ से, और गूगल अब आपको अलाउ करेगा कि आप वॉइस के थ्रू एस एम एस या फिर व्हाट्सएप मैसेज भेज सकते हैं। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, अपने फ़ोन पे या तो गूगल असिस्टेंट को लॉन्च कर लेना है, मतलब उसको इंस्टॉल कर लेना है, या फिर गूगल होम ऐप भी अगर आप डालेंगे तो उससे भी ये काम जो है हो जाता है। और मैंने ये करके देखा था, तो मैं आपको खुद करके बताता हूँ। Okay Google, send an audio message. तो कुछ इस तरह से आप कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको ये ऑप्शन देगा कि भाई आपको व्हाट्सएप सेलेक्ट करना है या फिर एसएमएस मैसेज भेजना है। तो दोनों में आप ऑडियो मैसेज भेज सकते हैं और वो भी आपको बस रिकॉर्ड करना है या अपने आप उसको टाइप कर लेगा और फिर आपका मैसेज भेज देगा। तो बिना फ़ोन को छुए आप मैसेजिंग कर सकते हैं अब गूगल की तरफ से, जो कि एक नया फीचर है। तो ये थी आज की सारी ताज़ा खबरें। मुझे उम्मीद है आपको video pasand आएगा। इस video को like kijiye, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अमेजन के गिफ्ट वाउचर जीतने के लिए। और जो लोग जीते हैं पिछले न्यूज़ में वाउचर्स, उनके नाम आपके सामने हैं। अगर आपका भी नाम आना चाहिए और आपको लगता है कि आपको ये वाउचर जीतना है तो video को like kijiye, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साथ ही साथ नीचे कमेंट लिखिए tech news के अंदर क्या आपको अच्छा लगा, क्या आपको पूछना है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।